हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Infertility Test in Female. तो बेसिकली जो फीमेल्स में इनफर्टिलिटी होता है तो उसको टेस्ट कैसे कराते हैं, उसके क्या रीजंस होते हैं, उन सब का डिस्कशन करेंगे। तो उसको डिस्कस करने के लिए यहाँ पर एक हमने रिपोर्ट लिया हुआ है। ये एक फीमेल का है जिसका एज 29 इयर्स है। तो इसको एज ए रेफरेंस लेकर के पॉइंट टू पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे कि कौन सा पैरामीटर किस काम आता है। अब हम लोग इनफर्टिलिटी की बात करते हैं तो बेसिकली इनफर्टिलिटी दोनों एंड से हो सकता है, एक तो मेल की तरफ से भी हो सकता है, दूसरा फीमेल की तरफ से भी हो सकता है। मेल की तरफ से डिस्कस किया जाए तो 40 टू 50% चांसेस रहते हैं कि इनफर्टिलिटी मेल के एंड पे हो। यदि फीमेल के एंड पे बात करेंगे तो इसका चांसेस रहता है 50 टू 60% फीमेल के एंड पे इनफर्टिलिटी होता है। यदि मेल इनफर्टिलिटी की बात करेंगे तो उसका जो भी टेस्ट वगैरह है बेसिकली उसमें स्पर्म या फिर सीमन एनालिसिस होता है, जिसका वीडियो ऑलरेडी हमने अपलोड किया हुआ है, उसका लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लस यहाँ पर आई बटन में भी मिल जाएगा। अब हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं फीमेल इनफर्टिलिटी का। तो इनफर्टिलिटी क्या होता है ये पहले जान लेते हैं। जब कोई कपल 12 मंथ तक अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, उसके बाद भी क्लिनिकली प्रेगनेंसी नहीं होता है फीमेल का, तो उस कंडीशन को इनफर्टिलिटी कह सकते हैं। फिर वहां पर जरूरत होता है कि आपको Infertility Test कराएं और उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट कराएं ताकि प्रेगनेंसी हो पाए। तो बेसिकली फीमेल में हम लोग इनफर्टिलिटी की बात करते हैं तो उसका मेन रीजन होता है this one, ovulatory dysfunction, मतलब ओव्यूलेशन में किसी भी तरीके का डिसफंक्शन होगा तो उसकी वजह से इनफर्टिलिटी होती है। मेन रीजन यही होता है। इसके अलावा भी और दूसरे कारण हो सकते हैं, बट मेनली इसी से एसोसिएटेड होते हैं। तो इसमें क्या क्या चीज आता है, इसमें आता है हाइपर प्रोलैक्टिनेमिया, मतलब जो प्रोलैक्टिन हार्मोन है उसका कंसंट्रेशन सीरम में, ब्लड सीरम में इंक्रीज हो जाता है। दूसरा कारण होता है हाइपोगोनेडोट्रोपिक हाइपोगोनेडिज्म। इसका मतलब ये हुआ कि जो सेक्स हार्मोन है उसका सिक्रेशन काफी हद तक डिक्रीज हो गया है या फिर नेग्लिजिबल अमाउंट में सिक्रेट हो रहा है। इसमें तीसरा होता है हाइपर गोनेडोट्रोपिक हाइपोगोनेडिज्म। अगेन मतलब हाइपोगोनेडोट्रोपिक भी हो सकता है या हाइपर गोनेडोट्रोपिक भी हो सकता है, दोनों में ही हाइपोगोनेडिज्म है, मतलब सेक्स हार्मोन जो है वो कम अमाउंट में सिक्रेट हो रहा है। नेक्स्ट इसमें देखते हैं that is polycystic ovarian syndrome, that is PCOS. तो किसी फीमेल को पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम हो गया है। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम क्या होता है? जो फीमेल्स में एग का रिलीज होता है वो रेगुलर नहीं होता है या फिर डिलेड रिलीज होता है, तो उसको PCOS की कंडीशन बोला जाता है। काफी नॉर्मल है, इस पे भी मैंने वीडियो बना रखा है, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आई बटन में आपको मिल जाएगा। इसी में एक और कंडीशन हो सकता है that is polycystic ovarian disease, PCOD जिसको हम लोग बोलते हैं। तो PCOD में क्या होता है, जो एग्स होते हैं आइदर इमेच्योर होते हैं या फिर पार्शियली मैच्योर होते हैं।
तो वो कंडीशन में भी इनफर्टिलिटी होती है। तो इन सब का ट्रीटमेंट का ज़रूरत पड़ता है, ट्रीटमेंट से पहले उसका टेस्ट का ज़रूरत पड़ता है। तो हम लोग देखते हैं इसका टेस्ट क्या होता है। तो सबसे पहले इनफर्टिलिटी जो टेस्ट किया जाता है वो किया जाता है सीरम, मतलब क्लियर टेस्ट जिसको हम लोग बोलते हैं, मतलब ब्लड सैंपल लिया जाएगा, फिर उस ब्लड सैंपल में सीरम को अलग किया जाएगा, फिर उस सीरम में ये सारे हार्मोन्स देखे जाएंगे। तो इसमें फर्स्ट होता है एफ एस एच। तो एफ एस एच के लिए क्या होता है, to rule out hypogonadism due to hypothalamic और पिट्यूटरी डिसफंक्शन। तो हाइपोथैलेमिक या फिर पिट्यूटरी डिसफंक्शन होगा, उसकी वजह से किसी भी तरीके का हाइपोगोनाडिज्म है तो उसको रूल आउट करने के लिए एफ एस एच का टेस्ट किया जाता है, जो यहाँ पर वैल्यू आया one point zero two milli international unit per M L। तो इसका जो रेफरेंस रेंज होता है, जो मेंस्ट्रुएटिंग विमेन होती है उसमें ये रेंज होता है फोर टू ट्वेंटी वन। तो यहाँ पर फोर टू ट्वेंटी वन के बीच में नहीं है, स्लाइटली कम है। तो इसकी वजह से यहाँ पर क्या हो सकता है, हाइपोगोनेडिज्म हो सकता है। Plus to rule out hyper gonadotropic state, मतलब यहाँ पर प्रीमैच्योर ओवेरियन फेलियर हो सकता है यदि इसका एफ एस एच डिसबैलेंस्ड है, जो कि यहाँ पर है। नेक्स्ट इसमें एक और चीज होता है, इंक्रीज्ड एल बाई एच और F S H ratio is suggestive of PCOS। तो यहाँ पर एल एच और एफ एस एच का जो रेशियो है वो इंक्रीज हो जाता है, तो कंडीशन डिनोट करता है PCOS को, मतलब पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम को, जो अगेन इनफर्टिलिटी का कारण होता है। ठीक है, तो यहाँ पर एफ एस एच का फुल फॉर्म होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और एल एच का फुल फॉर्म होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो दोनों का ही सेम फंक्शन है, दोनों की वजह से सेम चीजें होती है। यहाँ पर देख लीजिए, जो प्रीवियस एफ एस एच में जो हमने पॉइंट बताया सेम पॉइंट यहाँ पर भी लागू होता है। और एल एच का जो आइडियल रेंज होता है, मतलब जिस वेमेन में मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल रहा है उसमें ये रेंज होना चाहिए five to twenty five milli international unit per M L, तो ये भी कम है। तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में एफ एस एच और एल एच का जो वैल्यू है वो नॉर्मल से कम है। अब हम लोग थर्ड देख लेते हैं, that is prolactin. तो प्रोलैक्टिन का जो रेंज होना चाहिए वो यहाँ पर दिया हुआ है two point eight to twenty nine point two होना चाहिए, नैनोग्राम पर एम एल होना चाहिए। तो यहाँ पर यह है 19.94 जो कि करेक्ट है, कोई इशू नहीं है। प्रोलैक्टिन का जो लेवल है वो सही है, नॉर्मल है। यूजुअली इसका जो लेवल है वो ज़्यादा हो जाता है, 29.2 से ज़्यादा हो जाता है, उस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं hyperprolactinemia is one of the most common entities associated with chronic anovulation. और यहाँ पर हम लोग बात करते हैं क्रोनिक एनओव्यूलेशन का, तो it is the lack और absence of ovulation, the release of an egg, मतलब इस कंडीशन में जो एग का है रिलीज ही नहीं होता है। तो बेसिकली हाइपर प्रोलैक्टिनेमिया में क्या होता है, जो ब्रेस्ट का डेवलपमेंट ज़्यादा होने लगता है, और मिल्क सिक्रेशन वगैरह थोड़ा प्रमोट हो जाता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, बेसिकली ये होना चाहिए प्रेगनेंसी में, तो उसमें जो बॉडी है प्रेगनेंसी जैसा बिहेव करने लगता है, और जब प्रेगनेंसी होती है तो भाई एग रिलीज तो नहीं होगा, तो अल्टीमेटली ये इनफर्टिलिटी का कारण हो सकता है। नेक्स्ट इसमें कैरेक्टर होता है एस्ट्राडियोल, जिसको हम लोग बोलते हैं फीमेल हार्मोन। तो इसमें क्या होता है, इसमें पहला चीज होता है in pre menopausal female 30 to 400 picogram per ml का जो रेंज होता है, मतलब जिसका मेनोपॉज नहीं हुआ है, मतलब जिसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल रहा है, उसका जो नॉर्मल रेंज होता है 30 टू 400 पिकोग्राम पर एमएल। तो यहाँ पर 80.46 है, मतलब ये नॉर्मल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है एस्ट्राडियोल में। और यही केस यदि पोस्ट मेनोपॉजल फीमेल में है, जहां पर फर्टिलिटी का तो कोई चांस ही नहीं है, वहां पर तो एक वैसे ही रिलीज नहीं हो रहा है, तो वहां पर 0 टू 30 पिकोग्राम पर एमएल होता है, नॉर्मल रेंज है। अब एस्ट्राडियोल क्या है, तो it is an estrogen steroid hormone and the major female sex hormone. तो एक मेजर फीमेल सेक्स हार्मोन है और एक टाइप का एस्ट्रोजन स्टेरॉइड हार्मोन है। अब हम लोग देख लेते हैं कि इसकी वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकता है। So regulation of the oestrus and the menstrual female reproductive cycle. तो बेसिकली इसमें क्या होता है, एस्ट्रस और मेंस्ट्रुअल साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से एक का जो रिलीज है वो इरेगुलर हो जाता है, जो एक इनफर्टिलिटी का कारण है। अब हम लोग इसमें नेक्स्ट देखते हैं, that is anti Mullerian hormone, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं ए एम एच, और इसका नॉर्मल रेंज होना चाहिए 0.17 टू 7.37 नैनोग्राम पर एमएल। यहाँ पर है 4.23, मतलब ये वैल्यू नॉर्मल है, बिल्कुल कोई रीजन नहीं है। So AMH reflects size of primordial follicle pool and is useful marker of ovarian reserve. तो बेसिकली जो प्राइमोर्डियल फोलिकल है वो क्या करता है, एक टाइप का सैक है जो ओवरी के अंदर में प्रेजेंट रहता है और वो हार्मोन रिलीज करता है जो एक तरीके से जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल वगैरह है उसको रेगुलेट करता है, एक का जो रिलीज है उसको रेगुलेट करता है। तो उसमें इरेगुलरिटी आ जाएगा तो फिर इनफर्टिलिटी होने के चांसेस रहते हैं। Next, AMH also help to assess ovarian function in patients with PCOS या फिर PCOD. तो जिनको PCOS या फिर PCOD है तो उनका जो ओवेरियन फंक्शन है उसको भी एसेस करने का काम करता है AMH, मतलब एंटी मुलेरियन हार्मोन। तो इसका लेवल नॉर्मल होना चाहिए जो यहाँ पर नॉर्मल है। अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं टेस्टोस्टेरोन, जो एक तरीके से कहा जाता है कि भाई मेल हार्मोन है। तो इसका जो आइडियल रेंज है, नॉर्मल रेंज है, वो होना चाहिए 12.09 टू 59.46। यहाँ पर 51.36 है जो नॉर्मल रेंज के अंदर है, बट फिर भी एक हायर एंड पे है।
ठीक है, ये नैनोग्राम पर डेसीलीटर है, मतलब 100 ml में इतने नैनोग्राम होना चाहिए। अब PCOS is the most common cause of androgen excess. यदि PCOS है तो उस कंडीशन में जो एंड्रोजन है वो एक्सेस में हो जाता है। एंड्रोजन किसको बोलते हैं? जो मेल सेक्स हार्मोन है उसको। अब फीमेल में मेल सेक्स हार्मोन होगा तो क्या होगा, फिर वहां पर तो इनफर्टिलिटी होगी ना, फीमेल में मेल कैरेक्टर्स आने लगेंगे, ठीक है, एग्स का रिलीज प्रॉपर नहीं होगा। कई बार फीमेल्स में यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कि मूछ वगैरह आ जाते हैं चेहरे पर, मतलब यहाँ पर हल्के हल्के बाल वगैरह भी आ जाते हैं, तो वो एंड्रोजन के एक्सेस की वजह से भी होता है। Next, serum testosterone is the most important test to evaluate androgen excess. कहने का मतलब यह है कि यदि फीमेल में जो एंड्रोजन है उसका एक्सेस हो जाता है, उसको टेस्ट करने के लिए टेस्टोस्टेरोन का लेवल देखा जाता है। चूंकि ये लेवल ब्लड सैंपल लेकर के ब्लड के सीरम में देखा जाता है, इसलिए यहां पर लिखा हुआ है सीरम टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट होता है TSH, ठीक है, तो बेसिकली जो थायराइड ग्लैंड है उसका फंक्शन को देखने के लिए TSH test किया जाता है। यहाँ पर ये अल्ट्रा सेंसिटिव टेस्ट किया गया है। इसका जो वैल्यू होता है 0.550 से लेकर के 4.780 तक होना चाहिए नॉर्मल वैल्यू, बट यहाँ पर 5.499 है, मतलब एलिवेटेड है, जिसका यूनिट है माइक्रो इंटरनेशनल यूनिट पर एमएल। तो यहाँ पर TSH stand करता है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन के लिए। थायराइड ग्लैंड यहाँ पर होता है एडम्स एप्पल के हल्का सा नीचे पीछे में। To rule out hypothyroidism as it may lead to secondary hyperprolactinemia. तो ये सारे टेस्ट हैं, ये किए जाते हैं फीमेल में इनफर्टिलिटी के लिए। इसके बाद डॉक्टर आपको डिसाइड करके बताते हैं कि भाई इनफर्टिलिटी किस वजह से है, फिर अकॉर्डिंगली आपको मेडिसिन दिया जाता है। बेसिकली ये सारे हार्मोन्स हैं। आप गायनेकोलॉजिस्ट के पास आएंगे तो गायनेकोलॉजिस्ट आपका ट्रीटमेंट कर देंगे, बट इसमें मेरा सजेशन ये है कि इस तरीके का हार्मोनल इम्बैलेंस होता है तो गायनेकोलॉजिस्ट के साथ साथ में आप किसी अच्छे इंडोक्राइनोलॉजिस्ट को दिखाइए, वो आपका जो हार्मोन के लिए जो भी मेडिसिन चल रहा है उसका टाइट्रेशन अच्छे से करेंगे, मतलब उसका जो डोज है वो प्रॉपर देंगे, सही डोज देंगे, उससे आपका इनफर्टिलिटी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और आपका जो कंसीविंग है वो काफ़ी जल्दी होने के चांसेस रहते हैं। I hope ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा आपको। Thank you so much.